कि नाम क्या आपको हमारे हिसाब से तो पाकिस्तान को पर दबाव बनाया जाए पाकिस्तान को कराना जवाब देने कोशिश की जाए पाकिस्ताने जो हरकत वाजी कर रहा है अच्छी चीज नहीं है कि अपर दबाव तो बनाया जा सकता कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है तो पाकिस्तान वह से भी पस्त है घबडाया हुआ हुआ है पाकिस्तान अब पहले अपने विमान बेश्टा है बॉर्डर पर अधिर देते लिए भारत उससे टाकत्वर देश है ना भागत भारत ते थ चीज बताईए अब क्या लगता है मोदी जी सांति की बात करेंगे भी और लेकिन वह है अपनी सेना हटाएंगे नहीं वहां से इसलिए नहीं हटाएंगे कि वह जानते हैं कि संधवता करने के पस्ताथ बाद में वह हरकत बाजी कर सकता है पाकिस्तान की दोरे रवाइस से और पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है बार बार उस पे हमला कर रहा है हिंदुस्तान के आर्मी पे और बस मैं इतना ही चाहता हूँ एक हिंदुस्तानी के नाते हिंदुस्तान जिन्दाबाद और पाकिस्तान के बाज़ा एक चीज बताईए मुझे चलिए ह हैं लुक्त कर दोध हालाज पर आप काबू से बहार रहते था हैं कि यूद्ध करते हैं अब चाहा है कि जो तुम्हारा देस इसी देस में गदार बसे हुए है अगर वो गद्दार तो कोई परिंदा पर नहीं मार सकता हिंदूस्तान के अंदर यहां कहीं आदमी घुसपैट लोगों के घरों में बैठे हुए लोग इसी चक्कर से जो है भारत को यह सिस्टम जेलना पड़ रहा है और नुक्सान उठाना पड़ रहा है अच्छा हमारे जो एक पैलेट हैं वो हमें सिध्य सही सलाम सोपा जाए अगर कुछ हरकतवाजी करते हैं तो उस पर जो है सरकार सक्त कारवाई करेगी इनके ऑपर अच्छा मसूद अजहर की बात करते हैं लगातर बोलते हैं कि वैसुक आतंकी होना चाहिए आज एक बार फिर्ट से जो है मांग की गई है उसकी जो युनाइटिस रक्षा पर से ते उसमें बात की गई है लेकिन चीन अडंगा डाल देता है उसमें चीन अडंगा इसलिए डा अब जो चीन अपने अपने अपना फाइदा देखता है कहीं अपना फायदा वो अपना बाजार समिक्तें पाकिस्तान की साथ कर रहे हैं इंडिया में उसका चिन का माल अपने अपस आ नहीं देगे, अगर बात की जाए आप से पूचूँगा मैं अगर बात की जाए आतंकवाद को लेकर के तो क्या लग रहा है कि आतंक लेकर के पाकिस्तितान का चेहरा बेनकाब हो गया है हमने आतंक के ठीकानों पर फायरिंग की अर्टिकान पर मंगी रहे हैं लेकिन उससे बॉखला गया उसे तो सुकुर्गजार होना चाहिए था हमारे गर में आतंकी पल रहे हैं उनको मार गिरा है लेकिन बस कर्षट की बात है कि हमारा पाइलेट वहां फस गया किसी वजह से लेकिन हमारी सरकार की कोशिस है कि उसे घर पे वापसी किया जाए बढिया से किया जाए और उसे सुरक्षित घर पे भेजा जाए अन्यता अगर पकिस्तान हमारे सेनी के साथ अगर अन्यता कुछ भी करता है तो हमारी देश की पबलीक हमारे जो नेता हैं चाहिए हमारे जो भी हैं लोग सब लोग से एक साथ खड़े हैं हमारा पाइलेट सुरक्षी चाहिए एक चीज़ वर मैं आपको बदा दू कि हमारे पाइलेट को तो वो कुछ कर भी नहीं सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं क्योंकि जेनेवा संदी आ जाती है शायद आप लोगों को पता नहीं हो उसके बारे में उसमें क्या हो जाता है कि कुछ सर्तिय हो जाती है अगर सेनिक को बंदी बना लिया जाता है तो उसको सुरक्षित रखना होता है वो जो दुश्मन देश होता है उसकी जिम्मेदारी होती है लेकिन पाकिस्तान जिस तरह से फोटो वाइरल कर रहा है जवान की तो कई न कई वो पहले से उस संधी स्वाल खड़े हो रहे हैं कि पाकिस्तान जो मानने ल्द्विस्टान these Susy मानता आ रहा है इलाज किया पाकिस्तान सूर रहा है कि पाकिस्तान का स्क्राइब एक हुषान कि और अभी जाएंगे तो यहीं बाद नहीं कि यहां तक कन्डिसन्स आ जाती है आप देखिए पाकिस्तान ने भी कल एर्स्ट्राइक करने की कोशिस कि हमारे सेने ठेकानों पर लेकिन कामयाब नहीं हुआ हमारे वानों ने उनके जो F-16 था उसको ध्वस्त कर दिया तो क्या लग रहा है हर बार क्या होता है 1971 ले लीजी आप यहां तक कंडिशन पोस्ति वह स्टाइम वार हुआ बाद में सांती समझ होता 1999 बाद में सांती समझ होता है अब हमको जहलना पड़ता है पुरी में हमला जहलना पड़ता है घाए आधी कब तक आए घ्लते रहेंगे यह ज्यादा दिन तक सड़े वाला नहीं है है अगर मोधिजी और अग्रा चैंस मिलजा तो पांट साल में यह सफाया हो सकता है चुनाओं में क्या लग रहा है इस वार मोधी जी बनेंगे और किसी के सामने कोई रास्ता ही नहीं है इनके बाद कोई है नहीं सुखल भी इमान चलिए आप अच्छा मोधी जी तो कर रहे है लेकिन वाय सेना ने जो प्राक्रम देखा है उसको भी कहने के पुरा देश सलाम कर है बहुत अच्छा बात है बहुत अच्छा बहुत अच्छा काम किया था अब इंडियन आर्मी ने तो कर दिया काम वाय सेना ने भी कर दिया क्या लगर आपकी बार जो नेवी है उसको उसको चांस मिलेगा थाल सेना को भी चांस मिलेगा उसको भी चांस मिलेगा तो इसको बारत माता की ये बारत माता की ये बारत माता की ये पाकिस्तान जिन्गातार तो आप देख सकते हैं यहां पर जो लोग हैं उनमें किस तरह का हर सोलास देखने को मिल रहा है लगातार हर कोई बस एक ही मांग कर रहा है कि अब पाकिस्तान को सबक सिखाने का वक्त आ गया है अरब वक्त आ गया है कि ना अब मसूद अजहर बचेगा ना अब हावी सईद बचेगा बहुत जेल लिए हमने तुम्हारे आतंग की हमले अब बारी है तुम्हारे आतंग के आकाओं को सबक सिकाने की एविसा न्यूस के लिए कैमना परसन अरुन के साथ मैं सोहंसिक झाल